जनपत में सोमार को जुलास पताल CSC बसंदपूर सहित 68 केंदरों पर 18,917 लोगों कोविट का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें फर्स डोज लेने वालों में 13,723 लोग और सेकंड डोज लेने वालों में 5,194 लोग शामिल रहें जिसके संबंद में सेमों डॉक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि सोमार को दो महिला तथा दो अभिभावक स्पेशल केंदरों पर वैक्सिनेशन किया गया है इसके अलावा जिला अस्पताल, महिला जिला अस्पताल, BRD Medical College, AIMS और CHC वा PSC सहित 68 केंदरों पर 18,917 लोगों को वैक्सिनेशन किया गया है सेमों ने कहा जिले में लक्ष के सापेक्ष वैक्सिनेशन किया जा रहा है अब तक कुल 11 लाख लोगों को कोविट का वैक्सिनेशन किया जा चुका है जो एक रिकॉर्ड है सेमों ने लोगों से अपील किया कि वैक्सिन अवश्य लगवाएं इस संबन में गुरपुर नियू से बात करते हुए सेमों डॉक्टर सुधाकर प्रसाद पांडे ने कहा लिएला नियू से लगशिंव रिधिया किया है छूप में । साथ . romance अलाइक ब्लाइक बहन भूब हम झाल यह पूशे really not नेक्नी का लानाफ और का झाली ने हमझे कर दो ये वहां आप दोओ ये आपrau जास्कर्फात करेंगे सब्ड़करा ल जी प्रवाल आप holiday ऑर जाप Deutsche chw dai अपले हाव आज हम जिले में 68 जगों पर टीका करन कर रहे हैं, इसमें से दो अभिवावक की स्पेसल बूद चल रहा है, दो मैला स्पेसल बूद चल रहा है, और हमारी CSC, PSC, Urban PSC का टीका करन चल रहा है, आज का लक्ष हमारा 10,000 से जादा का है, और सभी सिंटरों कर वैक्सिनेशन कराने करने वाले भी महीं हैं, तो हम लक्ष से जादा प्रशिसनेशन करा करारी है, तो अधे हम पूरे जिले में हम ग्यारा लाग्श से जादा लोगों को टोस कर दे चुके हैं, और ंसे दिन हमारा 10,000-12,000 से उन्हेंता वैक्सिनेशन से जो बहा है, झाल